नमश्का दोस्तों में दिव्यांची वोडिक बर फिर हाजीरों SBD News की खाज कबरों की साथ पेशे आज 18 जुलाई दोगजार चोबिस गुरवार शाम सवा साथ बजी राजसान की बड़ी खबरें राजसान में चात्र संग्चुनाव की मांपो लेकर गुरुवार को जैपुर में राजसान युनिवर्सिटी की बाहर प्रदशन कर रहे चात्र नेताओं पर पुलिस ने लाठी चार्ज किया लाटी उर्थपर माटते हुए चात्र नेताओं को जबरन पुलिस वैन में बिठाया दरसल उनिवसिटी की बार सभी चात्र संक्टन समींतु प्रदशन कर रही थी अखिल भारती विद्यारती परिशत को भी प्रदशन में शामिल होना था लेकिन प्रदशन से पहले एवीविपी इस मुद्धे पर पीछे खट गई गुर्वार सुबई 11 बजे बाहर बड़ी संक्या में चात्र नेता जुट गए और कॉमर्स कॉलेज अध्यक्ष आरित्य शर्मा और पुलिस के वीच बहस हो गई इसके बाद पुलिस ने उठाकर उन्हें जीप में बिठाया और हिरासत में ले लिया बांसवाड़ा के मानगर्ड में चार राजु के आदिवासी समयलन में जुटे हुए हैं और इस संस्रुदिक महारेली में वक्ताओं ने चार राजु के उन्चास जिले मिलाकर नया भी प्रडेश बनाने की मानगी है बांसवाड़ा जिले के अनंद पूरिस्तित मानगर्धाम पर आदिवासी समाज की बड़ी सभा हुई है और इसमें संस्तापक सदस्य मेंका डामोर ने मन से का कि आदिवासी महिलाएं पीड़तों के बताये अनुसार न चले आदिवासी परिदार में सिंदूर नहीं लगाते मंगल सुतर नहीं पहनते और अब से सब व्रत उप्वास बंद करते राजसान की राजपाल कलवाज मुश्र का कारेकाल जल्दी पूरा होने जा रहा है जिसके बाद अब नए राजपाल के नाम को लेकर सियासी गलियारों में चर्चाओं ने गति पकड़ ली है कलवाज मुश्र नहीं 9 सितमर 2019 को राजसान की राजपाल का पदभार गेंड किया था उनकी कारेकाल को असंतुशी पूर्ण माना जा रहा है अगले राजपाल की तोर पर फिलाल पूर जनरल वीके का नाम सबसे आगे चल रहा है राजसान की पूर राजपाल कलराज सिंग का कारेकाल पूरा होने के बाद प्रदेश के नए राजपाल की तोर पर कलराज मुश्र ने कमाल संभाधी थी आदिवासी समाज को लेकर की गई टिपणी पर शिक्षामंत्री मदन दिलावर ने विधान सबा में माफी मांगी है दिलावर ने कहा कि मैं यह भी जानता हूँ कि जब भगवान राम बनवास गए तब उनको सहयोग करने वाले आदिवासी थी और भगवान नाम ने शबरी माता की घर जूटे बेर खाए दिलावर ने कहां आदिवासी समाज समाज का अभिन अंग है और इनके बारे में नकारात्मक भाव मैं नहीं मांता हूँ विपक्ष यादि से आदिवासी बंदू को जो मेरी जाती के हैं उनको मेरे शब्दों से अगर कोई कष्ट हुआ है तो मैं खेद प्रकट करता हूँ राजसान में पांच सीटों पर होने वाले ये चुनावों की तयार यहां शुरू हो चुकी है भाजपा के प्रदेशा देख सीपी जोशी बुद्वार को टोंक जिले के दोरे पर है जहाँ भाजपा की जिलास करे कारे समीती की बैटक में उन्होंने शिरकत की और इस जोरा उन्होंने सचिंग पाइलेट की गड़ तोंक में पाइलेट पर निशाना साथा। गोविन सिंग डुटासरा ने आज इस सबन में सुशिन मीडिया के माध्यम से अपनी बात कही और राजसान की पूरु शिक्षा मंत्री गोविन सिंग डुटासरा ने कहा कि प्रदेश की भाजपा सरकार युवाओं के साथ अन्याय और उनके भविश्य से खिलवार कर रही जिससे नोजवान भारी आक्रोशित है। लेकिन सरकार हो या वर्तवान समय की डबल इंजन की सरकार कोई राशन डीलर्स की सुनवाई नहीं कर रहा है। अगर गउशारा को अनुदान मिला है तो उससे रिकवरी भी की जाएगी। जैपुर में एक 67 साल की बुजुर्ग से एडी के अधिकारी बनकर पांचलाग रुपे की ठगी करने का मामला सामने आया है। ठग ने अपने आपको मुंबई का बताते हुए का कि उनके खातों से मनी लॉंडिंग हो रही है और इतना ही नहीं जहां से मिलेनी के लिए सुप्रिम कोर्ट के फर्जी डोक्युमेंट्स भी दिखाए। यह है मामला शहर की अशोक नगर थानिका है पेडित ने बताया कि वह बजाज मार की सी स्कीम में रिपोर्ट दी और कहा कि ठगी की बारदात उनके साथ हुई है। आरोपी ने प्रदीब से का कि उनके नाम से मुंबई में एक सिम एक्टिव है। जोद्पुर में असिस्टेंट्स सब इंसपेक्टर दोरा महिला से शिर्खाल करने का मामला सामनी आया है। महिला का आरोप है कि ASI ने उसका हाथ पकड़ कर 5000 रुपे मागे जब बच कर जाने लगी तो गाड़ी को दो तिन बाद टककर मार को से मानने की कोशिश की मामला तूर पकड़ने लगा तब ट्राफिक DCCP ने आरोपी ASI को सस्पेंड कर दिया राजसान रोडवेश बरकर्स यूनिन ने अपनी मांगो को लेकर सीकर बस डिपो में विरोध प्रदशन किया है करमचारियों ने रोडवेश प्रशासन में राजसरकार की खिलाफ जमकर नारेबाजी की जिसके बाद विधरने पर बैट गए और राजसान रोडवेश बरकर्स यूनिन्स के प्रदेश उपाजक्ष ने कहा कि पिछले कई सालों से रोडवेश करमचारी अपनी मांगो को लेकर संकर्श कर रहे है राजसरकार का इस और कोई ध्यान नहीं है और लंबे समय से करमचारी के सुनवाई नग करने से करमचारी में रोश है चातर संकी चुनाब की मांग को लेकर आज राजसरान विश्रक द्याले की बाहर प्रदश्रन कर रहे चातर नेताओं पर पुलिस ने किया लाटी चार्ज पुलिस ने लाटी और थपड मारे हनुमान बेरिवा ने भजनला सरकार को चेतामनी देते हुए सोशल मीडिया पर पोस्ट लिग कर कहा कि जैपुर में चातर संकी चुनाब करवाने की मांग को लेकर चातरों पर पुलिस द्वारा लाटी चार्ज करना निंदनी है राजसान सरकार का यह कृत्य एक नी शर्मिता का उधारण है और चातरों के साथ मुक्यमंत्री भजनलाज शर्मा आप चातरों के इस आंदोलन को नहीं हलके में है क्योंकि राजी की युवाशक्ती ने एक राय होकर आंदोलन किया तो सरकार उसे नहीं संभाल पाए हुए जोदपुर जिले की बोपालगड विधानसवाक शेतर के गाम पंचायट धडेरा की किसान बीमा कमपनी की बज़े से फसल बीमा क्लेम लेने के लिए चकर काट रही है किसान गुरवार को कलेक्टेट पहुची और ग्यापन दिया किसानों का कहना है कि बीमा कमपनी की ओर से मनमानी से फसल क्लेम पास किया गया और इसके चलती पूरी धडेरा ग्राम पंचायत में किसी को भी फसल बीमा क्लेम नहीं मिला और उनके यहाँ पर 80% से अधिक फसल खराग हो ज़गी है उदैपुर शहर के देहली गेट से दोगली बाबडी जाने वाली रोड के बीच आज नगर निगम की टीम ने अतिक्रमन हटाया इस जोरान वहाँ पर दुकानदार और उसके परिवार वालों ने विरूत दर्च कराया हंगामे की सिती के बीच भारी वीड भी जमा हो गई और निगम की टीम ने इस पर तर्प दिया और एक भी नहीं सुनी असल में आज सुबै नगर निगम की टीम देहली गेट के अंदर धूली बाबडी रोड पर पहुँच गई और टीम के साथ धानमंडी पुलिस का जापता और नगर निगम के सुरक्षा करनी थे वहाँ पर जाने वाले मार्क पर संचाली चना, मुंख फली और अनने सामगली बेशने के दुकानों पर कारवाही की गई बिजली सिस्टम के एक खामियों के चलते वो बोगताओं को खासी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है यदि निगम बिजली गी लाइनों को ले कर समय रहते नहीं चेता तो ग्रामिन चेत्रों में बड़ी संक्या में बोगताओं को इसका खामियाजा उठाना पड़ सकता है इन दिनों उम्मस भरी गर्मी के वीच कुछ समय की बिजली कटोती के चलते लोग परिशान होते दिखाई दिखाई दी रहे हैं दोसा जिले के पाड लाक शुट्र में बिजली कटोती से परिशान ग्रामिनों ने जम कर ना निवाजी की ग्रामिनों ने बिजली करमचारियों को कमरों में बंद कर दिया और खूब उत्पात मचाया जिसके बाद कई करमचारी GSS छोड़ कर मुखे से भाग छुटे फिलाल इस बुल्डिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ धन्यवाद